हेलो फ्रेंड्स, आइए आज बनाते हैं कुछ मीठा। तो मैं इधर आज काकरा बनाने के लिए प्लान की हूँ। ये kakara pitha होता है, उड़िया की हर घर में ये तो फेमस होता है। तो पहले उसके लिए हम स्टफिंग बना लेते हैं। एक पैन गरम करके उसके ऊपर मैं डाल दूँगी ऐसे बारीक बारीक ग्रेट किया हुआ कोकोनट को। हम उसको फ्राई कर लेंगे। जब थोड़ा कलर चेंज होने लग, लगेगा कोकोनट का, उसके ऊपर हम डाल देंगे शुगर। आप अपनी पसंद का शुगर या गुड़ कुछ भी डाल सकते हैं। और मीठा की, मिठास के हिसाब से जितना आप मीठा खाते हैं उसी हिसाब से आप डालना। तो मैं इधर थोड़ा सा शुगर लेके उसके ऊपर मैं फ्राई करूँगी, उसको ऐड कर लूँगी ताकि हमारा जो कोकोनट गर्म है उसके साथ ही मिल जाएगा और हमारा स्टफिंग बिल्कुल रेडी हो जाएगा। और जब स्टफिंग का कलर चेंज हो जाएगा, कोकोनट का कलर मतलब वाइट से ब्राउन हो जाएगा, तब हम पता चला जाएगा कि हमारा जो स्टफिंग है बिल्कुल रेडी है। उसके ऊपर हम एक चम्मच इलायची पाउडर डाल के हम फिर फ्लेम बंद करके उसको निकाल लेंगे। तो ये मिठाई का मेन इंग्रेडिएंट है सूजी। तो सूजी से मैं बना रही हूँ। तो सूजी का मेजरमेंट ये है, जितना सूजी उतना पानी। तो एक कटोरी सूजी के लिए मैं एक कटोरी पानी डाली थी। पानी के अंदर थोड़ा नमक, सौंफ और वन फोर्थ उसी कटोरी में वन फोर्थ में शुगर डाली थी। अगर ज़्यादा मीठा है खाना है तो ज़्यादा शुगर डाल सकते हैं। जब पानी उबल जाए, जब हम जैसे हम उपमा बनाते हैं सूजी का, उसी तरफ से हम डाल देंगे उसको। एक हाथ से मिलाते हुए एक हाथ से हम सूजी डालते हुए मिलाएंगे और पाँच मिनट के लिए उसको ढक के रख देंगे ताकि पानी अच्छे से सोख करके सूजी जो हमारा ऐसे बाइंडिंग आ जाए। और अभी ठंडे होने के बाद थोड़ा सा मतलब ज़्यादा गर्म नहीं है, जितना आप हाथ संभाल सके उतना टेम्परेचर है उसका अभी। तो उसको हम हाथों से ऐसे आटा जैसे गूंदते हैं, ऑयल का हाथ होते हुए ऐसे गूंद देंगे। फिर उसको हम शेप बनाएंगे। आप अपने पसंद की कोई भी शेप बना सकते हैं। नॉर्मल जैसे सर्कल बना बनाते हैं बना सकते हैं, या फिर बच्चों के लिए कुछ कार्टून जैसा बनाना चाहे तो वो भी बना सकते हैं। तो मैं ऐसे पहले गोल बना के उसके अंदर मैं स्टफिंग डाल दी जो हम बनाए थे कोकोनट का शुगर के साथ, वो स्टफिंग डाल के उसको ऐसे राउंड शेप के बना रही हूँ। देखिए आप चाहे तो उतना राउंड शेप बना सकते हैं या फिर ट्रायंगल, सर्कल, या तो मैं इधर देखो एक ट्रायंगल बनाने के लिए कोशिश कर रही हूँ। देखो ये ट्रायंगल शेप का हो गया है, ये, ये है रेक्टेंगल शेप का। तो रेक्टेंगल ठीक से हुआ नहीं, ये मून शेप के बनाई थी। मेरे बेटे को मून स्टार पसंद है, इसलिए मून स्टार का शेप बनाई थी। तो मैं कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रख दी थी। हम सारे जो बनाए थे मीठा को उसको डीप फ्राई होने के लिए छोड़ देंगे कढ़ाई में। अगर रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ उसे लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब उसको हम ऊपर नीचे करते हैं, दोनों तरफ गोल्डन कलर होने तक हम डीप फ्राई कर लेंगे। गोल्डन कलर होने के बाद हम तेल से इसे स्ट्रेन करके प्लेट के ऊपर एक, एक निकाल लेंगे और पूरा बन के रेडी हो गया। आप चाहे तो स्टार शेप, मून शेप ऐसे कुछ दे सकते हैं या फिर इजी वाला नॉर्मल सर्कल शेप का बना सकते हैं। And thank you.